सब्सक्राइब किजी हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटब को दबाईए और उसे दिबाने के बाद बेल आइकन के बटब को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोज की अपडेटस आपको regularly मिलती रहे शुक्रवार के दिन आप माता लक्षमी की अगर पूजा करते हैं उनकी आराधना करते हैं और कुछ ऐसे उपाय करते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके घर की तीजूरिया हमेशा धन से भरी रहे और आपके उपर माता लक्षमी की कृपा बनी रहे तो इसके लिए आज आपको एक उपाई बताने वाले हैं जो कि शुकरवार के दिन आपको करना है आपको थोड़ी सी हल्दी लेनी है और एक कटोरी में जल ले लेना है हल्दी को जल में मिलाना है मिलाने के बाद उसे पानी की साहिता से गोलना है अच्छी तरीके से अब इस हल्दी से आपको अपने घर के बाहर जो में गेट रहता है सबसे बाहर का उसके पास जाना है दोनों तरफ पहले जमीन पर छोटे छोटे माता लक्षमी के पद चिन बनाने हैं माता लक्षमी के पैरों की छाप बनानी है और उसके बाद में गेट के दोनों तरफ आपको दो स्वास्तिक बनाने हैं एक स्वास्तिक दाय में और एक स्वास्तिक बाय में देवी मा का नाम ल सकते हैं या फिर शाम की पूजा के पहले कर सकते हैं आप यह उपाय करें और ध्यान रखें माता लक्षमी की जिस पर माता लक्षमी कमल के फूल पर विराजमान है उनकी तस्वीर या फिर मूर्ति की आप जरूर पूचा करें माता लक्षमी से प्रात्ना करें कि हमारे घर में विराजमान हो, हमारा धर धन धाने से भरे, हमारी दुख तकलीफें दूर करे ऐसा आप करते ही आपको शीगरी ही फल मिलेंगी यदि आप दिल से, पूरी श्रश्दा से इस कारे को करते हैं तो आपके जीवन में मातल लक्ष्मी धन धान से कोई कमी नहीं सोड़ेंगी आपका धन और भंडारा हमेशा भरा रहेगा